देखिए, कल नौ सीटों पर उपचुनाव हुए और उन उपचुनावों को लेकर कल भी गहमा गहमी थी और आज तो सीधे सीधे आरोप लगाए जा रहे हैं और सीटों को लेकर लगाए जा रहे हैं। रामगोपाल यादव चुनाव आयोग से मांग कर रहे हैं कि कुंदरकी, मीरापुर, सीसामऊ में चुनाव को रद्द कर देना चाहिए। चुनाव में मर्यादा का पालन नहीं हुआ है। उन्होंने बाकायदा एक पोस्ट पर लिखा कि मीरापुर, कुंदरकी, सीसामऊ और कटेहरी में लोकतंत्र के लिए खतरे की घंटी है। पुलिस ने उपचुनावों में गलत किया, ज्यादती हुई, मर्यादाओं की सीमा को लांघा गया, मुस्लिम मतदाताओं को बंदूक की नोक पर मत डालने से रोका गया है। बड़ा गंभीर आरोप लगाया गया है। चुनाव को रद्द करने की मांग करती है। ये बहुत गंभीर आरोप है विजय जी। सीधा सीधा उन्होंने कहा, चार क्षेत्रों का नाम लेते हुए मीरापुर, कुंदरकी, सीसामऊ और कटहरी, यहाँ पर बंदूक की नोक पर मत डालने से रोका गया।
वो जो चारों यहाँ का जिक्र किया गया है, कल जब वोटिंग हो रही थी तो एक दो जगह पर ये ऐसा माहौल बना कि जब भीड़ इकट्ठा हो रही थी, लोगों को जाने की रोकने की कोशिश की गई, उसमें चुनाव आयोग ने भी उस समय जब शिकायत मिली थी तो तुरंत ही अखिलेश जी ने उसकी शिकायत की थी, तो कुछ सात आठ पुलिस कर्मचारी थे, कांस्टेबल, हाँ सात लोगों को वो कर दिया था, सस्पेंड कर दिया था।
सात लोगों सात लोगों।
और एक वीडियो जो चल रहा है जिसमें वो पुलिस ऑफिसर जो हैं, एस एच ओ शायद हैं, वो अपनी रिवॉल्वर लेकर चल रहे हैं, उसको लेकर ज़्यादा बात हो रही है। लेकिन ये इसमें चुनाव आयोग में मांग करने में तो कोई परेशानी नहीं, मांग कर सकते हैं वो उसको लेकर किस तरह की मांग हो रही है।
बिल्कुल मांग कर सकते।
और चुनाव आयोग देखेगा कि क्या वहाँ पर चुनाव रद्द करने की बात है या कोई एक बूथ को लेकर कोई मसला है, उस पर भाई रिपोल भी हो जाते हैं, कोई ऐसा भी बड़ा मसला नहीं होता। लेकिन ये देखने की ज़रूरत होती है कि किन इलाकों में,
ऐसा तो नहीं Samajwadi Party का कॉन्फिडेंस हिला हुआ है, वो चार चार सीटों की बात करें और ये एक एक मतदाता को बंदूक की नोक पर, क्योंकि कल जब हम लाइव एंकरिंग कर रहे थे, पत्रकार मौजूद थे, वो सीधा पूछ रहे थे और मुस्लिम मतदाता बता रहे थे कि कोई परेशानी नहीं है, हम आराम से अपना वोट कास्ट करके आ रहे हैं।
वही मैं कह रहा हूँ कि कुछ, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि कुछ एक कोई एक आध इलाके की कोई बात होगी जिसमें हाँ। ये घटना हो गई है तो उस पर चर्चा की जा सकती है। लेकिन अब रामगोपाल जी इस पर चर्चा कर सकते हैं और ये चारों सीटें उनकी पावरफुल सीट्स हैं जिस पर उनको जीतना है, तो हो सकता है कि उनका कॉन्फिडेंस हिला हुआ हो, नहीं हो, लेकिन इलेक्शन कमीशन देखेगा कि किस तरह से है, फिर भी कोशिश करनी चाहिए। आप सोचिए कि महाराष्ट्र में एक दिन में दो सौ अट्ठासी सीटों पर विधानसभा चुनाव हुए हैं, झारखंड में भी, और कोई हिंसा कोई शिकायत नहीं हुई। और जिस पर कई बार चर्चा हुई, कल भी शायद चर्चा हो रही थी कि जैसे हम देख रहे हैं कि क्या है गाजियाबाद, गाजियाबाद में सबसे कम वोटिंग हुई
गाजियाबाद
कम हुआ।
है, लेकिन वहाँ कोई उस तरह की शिकायत नहीं आ रही है कि वोट डालने के लिए नहीं रोका गया गया किस तरह की बात है। अब पॉलिटिकल उसमें चलता ही रहता है कि किस तरह से काम हो रहा है। मैं इसको बहुत गंभीरता से नहीं लेता, एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट के तौर पर मैं इसको देखता हूँ।
पॉलिटिकल स्टेटमेंट की तरह है। देवेंद्र, Samajwadi Party परेशान तो नहीं है?
निश्चित निश्चित तौर पर कल ही आप देखें वोटिंग चल ही रहा था, उसमें ही इस तरह के रिएक्शन आना। हालांकि ऐसी चीज़ें होती हैं लेकिन बहुत कम जगह पे होती हैं और हर जगह ही कुछ ना कुछ इस तरह की शिकायतें आती रहती हैं। उसके आधार पे पूरा ये नैरेटिव सेट करना कि किसी को बिल्कुल और पूरे संप्रदाय विशेष के लोगों को वोट करने से रोका गया, बंदूक की नोक पे रोका गया, ये मुझे लगता है कि
इसलिए मैं कहा ना कि कोई एक बूथ का मसला हो सकता है कि कहीं पर कुछ होगा।
फिल्मी कहानी जैसी लगती है।
हाँ वो बहुत ज़्यादा है और उसको बढ़ा चढ़ा के शायद Samajwadi Party को एहसास है कि जो नैरेटिव वो सेट करना चाहती थी लोकसभा चुनाव के बाद इन उपचुनावों के मार्फत शायद नंबर्स गेम वैसे वो आगे नज़र नहीं आ रही है उस।
मतलब वो जो पीडीए वाला फॉर्मूला उनका 2024 में चल गया हर्षवर्धन जी, उनको थोड़ा डाउट है कि ये पीडीए थोड़ा सा हिल रहा है।
नहीं, जिन सीटों पर ये सब कुछ हुआ है वहां तो पीडीए का मसला नहीं है, वहां तो आ, मतलब मुस्लिम जो कॉन्स्टिट्यूट करते हैं वो लगभग 30, 40, 45 प्रतिशत हैं, तो वहां वो मसला तो है नहीं पीडीए का ना आ, मतलब मतदाता वाला मसला है और ना ही प्रत्याशी वाला मसला है, सब तो मुस्लिम है।
वोटर
वहां इरफान सोलंकी की पत्नी नसीम, तो वहां सुम्बुल राणा, तो वहां मतलब हाजी रिजवान, एक तरह से कहें कि सब उन्हीं के घर परिवार के लोग हैं, तो ऐसा नहीं। लेकिन एक बात जरूर है जिस पर चर्चा की जानी चाहिए, क्या इस देश में लोकतंत्र में जो मूल भावना है पारदर्शिता की, उसके खिलाफ ऐसे माहौल बनाया जा सकता है? अखिलेश जी ने तीन दिन पहले से कह दिया, चिट्ठी लिख दी दो दिन पहले चुनाव आयोग को कि बुरके वाली महिलाओं को रोका जाएगा। अरे भाई क्यों नहीं रोका जाएगा? और क्या वोटर आइडेंटिफिकेशन होना भी, जो वोटर आई आई कार्ड लेकर आता है, वोटर का आइडेंटिफिकेशन तो मस्ट है ना, उसको आप रोक रहे हैं, फिर आप अराजकता फैलाते हैं।
नहीं, लेकिन पुलिस उसे चेक कर सकती है या नहीं कर सकती है, मसला ये है ना कि उसे पुलिस नहीं चेक कर सकती, अंदर जो अधिकारी है वो चेक कर सकते हैं,
नहीं,
रिटर्निंग ऑफिसर जो है।
रिटर्निंग ऑफिसर।
इसमें भी थोड़ा थोड़ा सा कैच है। होता क्या है कि जब हम राजनीतिक तौर पर राजनीतिक तौर पर कल ये खूब चलाया गया, बिल्कुल ठीक बात है, ये चेक करने का अधिकार जो निर्वाचन प्रक्रिया से जुड़े लोग हैं उन्हीं का है, लेकिन शांति व्यवस्था बनाए रखना और अगर भीड़ एक साथ पहुंचती है, हम पहली बार नहीं देखते, पता नहीं मैं तो जब से वोटिंग देख रहा हूं तो 100 मीटर 200 मीटर पहले कहीं पुलिस लगा देती है बैरिकेड, शहर में कई जगह यूं भी लगाती है पुलिस बैरिकेड की कोई हल्ला हंगामा ना हो एक साथ, तो ये होता है। लेकिन उसको लेकर अगर आप भीड़ को एक तरह से उकसा रहे हैं, वहां ईंट पत्थर के लिए तैयार कर रहे हैं, और चुनाव के दिन भला कौन पत्थरबाजी करता है भाई? चुनाव के दिन कौन पत्थरबाजी करता है? चुनाव आयोग आपने जो जो शिकायतें की उसको स्वीकार की।
जी।
मैं फिर कह रहा हूं, इस तरह से लोकतंत्र का मजाक बनाने की कोशिश करना, डर भय का माहौल बनाना, यह ठीक नहीं।